हम सभी के घरों में एक दो रोटी तो डेली ही बच जाती है, चाहे वो रात की हो या तो सुबह की हो। हम उस रोटी का यूटिलाइज कैसे करेंगे वही आज मैं अपने इस रेसिपी में बताने वाली हूँ। उस बासी रोटी से हम एक नई रेसिपी बनाने वाले हैं। तो मैं साधना सिन्हा अपने इस चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चलते हैं रेसिपी की ओर। तो यहाँ पे मैंने तीन रोटी ली हुई है, तो ये रात की बची हुई रोटी है। तो इसे हमें क्या करना है, छोटे छोटे टुकड़ों में हमें इसे तोड़ लेना है। तो आप इसे तोड़ने के लिए अपने हाथों का भी यूज कर सकते हैं। हाथों से ही इसे आप छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ सकते हैं या तो आप चाकू का भी यूज कर सकते हैं। तो इसे बस हमें एकदम छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम सारे रोटी को पहले छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारी रोटी को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और एक प्लेट में रख लिया है। तो चलते हैं गैस की ओर और इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में चार छोटे चम्मच के करीबन तेल डाल के रखा हुआ है और तेल भी यहाँ पे हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो तेल के गर्म होते ही हम डालेंगे यहाँ पे लहसुन और मिर्च। तो लहसुन को मैंने बारीक काट के लिया हुआ है और मिर्च को भी मैंने बारीक काट के लिया हुआ है। इसे हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो लहसुन और मिर्च थोड़ी सी जब फ्राई हो जाए ना, तो इस स्टेज पे हम डालेंगे प्याज। तो मैंने एक बड़ा प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके लिया हुआ है। तो चलिए यहाँ पे हमने प्याज डाल दिया है। प्याज डालने के बाद बस इसे हमें चम्मच चलाना है और इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे पका लेना है। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने प्याज को दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लिया है और प्याज हमारी यहाँ पे काफ़ी सॉफ्ट भी हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, तो इससे ज़्यादा हमें यहाँ पे प्याज को बिल्कुल भी नहीं पकाना है, ज़्यादा पकाएंगे तो प्याज जल जाएगी। इस स्टेज पे हम डालेंगे दो टमाटर, जिसे मैंने रफली चॉप करके लिया हुआ है। टमाटर डालने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक डालने के बाद बस चम्मच चलाएंगे और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे बहुत सारे मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप अगर घर का टेस्ट चाहते हैं, एकदम सिंपल तरीके से बनाना चाहते हैं, तो बस यहाँ पे नमक और थोड़ा सा हल्दी का यूज़ कीजिए। तो चलिए, नमक डालने के बाद हमने मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा दो चुटकी के करीबन हल्दी डालेंगे और बस यहाँ पे इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, बस ढक्कन बंद करना है और पाँच मिनट के लिए हमें लो फ्लेम पे पका लेना है।
तो पाँच मिनट के बाद यहाँ पे हमारे टमाटर काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए फिर टमाटर के गलने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे रोटी के टुकड़े जिसे हमने तोड़ के रखे हुए थे। तो सारे टुकड़े यहाँ पे हमने डाल दिए हैं। उसके बाद हम चम्मच चलाएंगे और सारी चीज़ों के साथ रोटी के टुकड़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि रोटी के टुकड़ों में सारे मसाले अच्छे से घुल मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने चम्मच चला लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे बिना ढके इसी तरीके से दो से तीन मिनट तक हमें लो फ्लेम पे चम्मच चलाते हुए पका लेना है। तो यहाँ पे इसे पकाते हुए हमें कम से कम तीन मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे हमारी फ्राई रोटी बनके तैयार हो चुकी है। अब सबसे लास्ट पे हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हरा धनिया डालने के बाद हम फिर से चम्मच चलाएंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी रेसिपी पूरी हो चुकी है, हमारी फ्राइड रोटी बनके तैयार हो चुकी है। तो मेरी रेसिपी आप सभी को कैसे लगी फ्रेंड्स, अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो एक बार से इसे इस तरीके से ज़रूर बना के देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपके बच्चे इसे बहुत ही शौक से खाएंगे। आप इसे बच्चों के टिफिन में भी डाल सकते हैं और ये बिना तामझाम के भी बहुत ही जल्दी बनके तैयार भी हो जाती है। तो चलिए यहाँ पे हमारी fried roti की रेसिपी तो पूरी हो चुकी है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.